नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Share Market में। बात करेंगे बोरोसिल रिन्यूएबल के बारे में। तो क्वार्टर टू के रिजल्ट आ चुके हैं, कैसे रहे रिजल्ट जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखिएगा। यहाँ पर पहले सबसे पहले बात करते हैं डिविडेंड की। तो कंपनी ने कुछ अनाउंसमेंट की है, यहाँ से हमें आइडिया हो जाएगा कि क्या कंपनी ने डिविडेंड दिया है। तो दोस्तों यहाँ पर कंपनी ने कोई भी डिविडेंड की बात नहीं की है। पाँच पॉइंट बताए हैं लेकिन उनमें कहीं पर भी डिविडेंड की बात नहीं की है। तो अब चलते हैं हम रिजल्ट के ऊपर। तो यहाँ पर देखिए काफ़ी तरह के रिजल्ट होते हैं, लेकिन हम कंबाइन करके बनाएंगे। तो टोटल जो इनकम निकल के आई है वो है इन लैख, तो ये चीज़ को ध्यान रखिएगा। तो sixteen thousand five hundred sixty two lakh और पिछले क्वार्टर में थी fourteen thousand two hundred fifty one lakh और पिछले ईयर में थी eleven thousand four hundred eighty lakh. तो कंपनी ने ना सिर्फ ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बल्कि क्वार्टर टू क्वार्टर भी एक अच्छा खासा जंप हमें दिखाया है। देन बात करते हैं एक्सपेंस के बारे में। तो कंपनी के एक्सपेंस निकल के आए हैं eleven thousand seven hundred forty seven lakh, जो कि पिछले क्वार्टर में थे eight thousand six hundred sixty five lakh और पिछले ईयर में थे nine thousand four hundred ninety seven lakh. तो देखिए यहाँ पर कंपनी के एक्सपेंस काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो चुके हैं। कहाँ कहाँ हुए हैं, तो एम्प्लॉय बेनिफिटरी पर हुए हैं। तो अगर कंपनी अपने एम्प्लॉय के बेनिफिट के लिए एक्सपेंस करती है तो डेफिनेटली आने वाले टाइम में उसे कम कर सकती है, तो ये चीज़ें ज़्यादा मैटर नहीं करती। और दूसरे जो एक्सपेंस इंक्रीज़ हुए हैं वो हुए हैं कॉस्ट ऑफ मटीरियल कंज्यूम में, तो ये भी जस्टिफाई करता है कि फाइनल प्रोडक्ट अगर ज़्यादा आ रहा है तो डेफिनेटली कंपनी अपने रॉ मटीरियल पर भी पैसे खर्च करेगी। फिफ्थ पॉइंट है प्रॉफिट बिफोर टैक्स। तो यहाँ पर टैक्स पे करने से पहले कंपनी के पास बचते हैं four thousand eight hundred fifteen lakh और पिछले क्वार्टर में थे five thousand five hundred eighty five lakh और पिछले ईयर में थे one thousand nine hundred eighty three lakh. तो यहाँ पर कंपनी की परफॉर्मेंस थोड़ी सी नीचे हो गई है। देन बात करते हैं प्रॉफिट फॉर द पीरियड. तो कंपनी के पास जो प्रॉफिट निकल के आ रहा है सारे टैक्स पे करने के बाद वो निकल के आ रहा है three thousand four hundred eleven lakh, पिछले क्वार्टर में था three thousand nine hundred sixty two lakh और पिछले ईयर में था one thousand four hundred five lakh. तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो अच्छा जंप है, लेकिन क्वार्टर टू क्वार्टर चीज़ें थोड़ी सी ख़राब हो गई हैं। लेकिन पॉजिटिव चीज़ ये है कि कंपनी का जो रेवेन्यू है वो क्वार्टर टू क्वार्टर भी इंक्रीज़ हुआ है, तो डेफिनेटली ये एक पॉजिटिव साइन है। और बात करें कि ईपीएस की, तो यहाँ पर ईपीएस कंपनी का कम हुआ है, जो कि अब हो चुका है दो रुपये सिक्सटी टू पैसे, टू रुपये सिक्सटी टू पैसे और जो पिछले क्वार्टर में था थ्री रुपी फाइव पैसे। तो यहाँ पर थोड़ी सी ये इशू रहेगा कंपनी को लेके। बाकी रिजल्ट से मैं सेटिस्फाइड हूँ क्योंकि कंपनी का रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन इंक्रीज़ हुआ है। मेन चीज़ यही होती है कि कंपनी का जो रिजल्ट है उसमें जो कंपनी काम करती है वहाँ से कंपनी ने कितना प्रॉफिट निकाला है। तो जी हाँ, कंपनी ने वहाँ से एक अच्छा खासा प्रॉफिट निकाला है, ये काफ़ी ज़्यादा एक पॉजिटिव साइन है। अगर बात करें कंपनी के एसेट्स के बारे में, तो कंपनी के एसेट्स भी यहाँ पर इंक्रीज़ होते हुए देखने के लिए मिल रहे हैं। पहले थे ये seventy eight thousand two hundred eighty six lakh, जो कि अब हो चुके हैं eighty five thousand seven hundred twenty nine lakh. तो यानी कि कंपनी अपने आप को एक्सपेंड भी कर रही है, कंपनी अपने बिजनेस को एक्सपेंड कर रही है, तो ये काफ़ी ज़्यादा एक पॉजिटिव साइन है। ओवरऑल बात किया जाए तो मैं सेटिस्फाइड हूँ, लेकिन हाँ शायद मार्केट से पॉजिटिव वे में ना ले क्योंकि लॉन्ग टर्म के हिसाब से अच्छे हैं, लेकिन शॉर्ट टर्म के यहाँ पर आपको गिरावट देखने के लिए मिल सकती है। तो अभी के लिए दोस्तों इतना ही। और ज़रा रिजल्ट को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो।